दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों lucent GK सामान्य ज्ञान श्रृंखला के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए बहुत ही उपयोगी है। इस वीडियो में हम मध्यकालीन भारत के इतिहास के अंतर्गत अरबों का भारत पर आक्रमण, महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी तथा सल्तनत काल में गुलाम वंश और खिलजी वंश से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं lucent GK के अंतर्गत मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। इसमें सबसे पहले हम भारत पर अरबों के आक्रमण के बारे में जानेंगे। दोस्तों मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों ने भारत पर पहला सफल आक्रमण किया था और अरबों ने सिंध पर 712 ईस्वी में विजय पाई थी। तो याद रखिएगा, अरबों ने भारत पर पहला सफल आक्रमण मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में 712 ईस्वी में किया था। और अरब आक्रमण के समय सिंध पर दाहिर, जो कि शासक था दाहिर, इसका शासन था। और भारत पर अरब वासियों के आक्रमण का मुख्य उद्देश्य धन दौलत लूटना और इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना था। अब आइए महमूद गजनवी के बारे में जानते हैं। दोस्तों 932 ईस्वी में अलप्तगीन नामक एक तुर्क सरदार गजनी साम्राज्य की स्थापना की थी, जिसकी राजधानी गजनी थी। तो याद रखिएगा, अलप्तगीन ने 932 ईस्वी में गजनी साम्राज्य की स्थापना की थी, उसकी राजधानी गजनी थी। और अलप्तगीन की मृत्यु के कुछ समय तक गजनी में पीरीतगीन ने शासन किया था और इसी के शासनकाल में 972 से 977 में सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया गया। प्रथम तुर्क आक्रमण के समय पंजाब में शाही वंश का शासक जयपाल शासन कर रहा था। तो याद रखिएगा, भारत पर पहले तुर्क आक्रमण के समय पंजाब में शाही वंश का शासन था और इसका शासक जयपाल था। दोस्तों अलप्तगीन का गुलाम तथा दामाद सुबुक्तगीन 977 में गजनी की गद्दी पर बैठा और महमूद गजनवी सुबुक्तगीन का पुत्र था, जिसका जन्म 1 नवंबर 971 ईस्वी में हुआ था। अपने पिता के काल में महमूद गजनवी खुरासान का शासक था और महमूद गजनवी ने 27 वर्ष की अवस्था में नौ सौ अंठानवे ईस्वी में गद्दी संभाली थी। दोस्तों बगदाद का खलीफा अल दाहिर बिल्लाह ने महमूद गजनी के पद को मान्यता प्रदान करते हुए उसे यमीन उद-दौला और यमीन उल मिल्लाह की उपाधि दी थी।
अगर भारत पर आक्रमणों की बात करें तो महमूद गजनी ने भारत पर रिकॉर्ड सत्रह बार आक्रमण किया था और महमूद के भारतीय आक्रमण का वास्तविक उद्देश्य धन की प्राप्ति था। महमूद गजनवी एक मूर्ति भंजक आक्रमणकारी था जिसने तमाम हिंदू मंदिरों को ध्वस्त किया था। दोस्तों, महमूद गजनवी ने भारत पर पहला आक्रमण 1000 ईस्वी में किया और पेशावर के कुछ भागों पर अधिकार करके वह अपने देश लौट गया था। महमूद गजनवी ने 1001 ईस्वी में शाही राजा जयपाल के विरुद्ध आक्रमण किया। इसमें जयपाल की पराजय हुई थी। महमूद गजनवी का 1008 ईस्वी में नगरकोट के विरुद्ध हमले को मूर्तिवाद के विरुद्ध पहली महत्वपूर्ण जीत बताई जाती है। महमूद गजनवी ने थानेश्वर के चक्र स्वामिन की कांस्य निर्मित आदमकद प्रतिमा को गजनी भेजकर रंगभूमि में रखवाया और महमूद गजनवी का सबसे चर्चित आक्रमण 1025 ईस्वी में सोमनाथ मंदिर सौराष्ट्र पर हुआ था। इस मंदिर की लूट में उसे करीब 20 लाख दीनार की संपत्ति हाथ लगी थी। सोमनाथ की रक्षा में सहायता करने के कारण अन्हिलवाड़ा के शासक पर महमूद ने आक्रमण किया। सोमनाथ मंदिर लूट कर ले जाने के क्रम पर महमूद पर जाटों ने आक्रमण किया और कुछ संपत्ति लूट ली थी। दोस्तों, सोमनाथ मंदिर के बारे में जान लीजिए कि सोमनाथ भारत के बारह आदि ज्योतिर्लिंगों में प्रथम है और ये गुजरात में अरब सागर के तट पर है। तेरह नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा इसका पुनर्निर्माण शुरू करवाया गया और 11 मई उन्नीस सौ इक्यावन के दिन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा की गई थी। महमूद गज महमूद गजनवी का अंतिम भारतीय आक्रमण दोस्तों 1027 ईस्वी में जाटों के विरुद्ध था। महमूद गजनवी की मृत्यु 1030 में हुई थी। और देखिए, सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक महमूद गजनवी था। महमूद की सेना में सेवंद राय और तिलक जैसे हिंदू उच्च पदों पर आसीन थे। अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी और फारूखी ये महमूद गजनी के दरबार में रहते थे। महमूद गजनवी के बाद आइए मोहम्मद गोरी के बारे में जानते हैं। दोस्तों, गौर मोहम्मद गजनी के अधीन एक छोटा सा राज्य था और 1173 ईस्वी में शहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी गौर का शासक बना था। इसने भारत पर पहला आक्रमण 1175 में मुल्तान के विरुद्ध किया था और मोहम्मद गौरी का दूसरा आक्रमण 1178 ईस्वी में पाटन गुजरात पर हुआ। यहाँ का शासक भीम द्वितीय ने गोरी को बुरी तरह परास्त किया था।
आइए देखते हैं मोहम्मद गोरी द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्धों के बारे में। तो तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ और इसमें पृथ्वीराज चौहान विजयी हुए। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ, इसमें गोरी की विजय हुई। और चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुआ, इसमें गोरी विजयी रहा। दोस्तों, तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान का सेनापति स्कंद था। मोहम्मद गोरी भारत के विजित प्रदेशों पर शासन का भार अपने गुलाम सेनापतियों को सौंपते हुए गजनी लौट गया और मोहम्मद गोरी की हत्या 15 मार्च 1206 को कर दी गई थी। अब इसके बाद सल्तनत काल का शासन आता है। देखिए, सल्तनत काल में सबसे पहले हम गुलाम वंश के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, आप जान लीजिए कि गुलाम वंश की स्थापना 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था और वह गोरी का गुलाम था। गुलामों को फारसी में बंदगान कहा जाता था और इन्हें सैनिक सेवा के लिए खरीदा जाता था। दोस्तों, कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपना राज्याभिषेक 24 जून 1206 को किया था और कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी लाहौर में बनाई थी। कुतुब मीनार की नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने डाली थी और दिल्ली का कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद और अजमेर का ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण ऐबक ने करवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श यानी लाखों का दान देने वाला कहा जाता है। दोस्तों, कुतुबुद्दीन के समय कुतुब मीनार की केवल एक मंजिल बन सकी थी। इल्तुतमिश ने इसे 225 फीट ऊंची चार मंजिल का बना दिया। फिरोज तुगलक के समय बिजली गिरने के कारण इसकी चौथी मंजिल नष्ट हो गई, जिसके कारण फिरोज ने इसमें दो छोटी मंजिलें बनवा दी, जिससे इसमें पाँच मंजिल हो गई और ऊंचाई नौ फीट बढ़कर दो सौ चौंतीस फीट हो गई। प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला ऐबक का सहायक सेनानायक बख्तियार खिलजी था। याद रखिएगा कि ये खिलजी जो था, ये खिलजी वंश से अलग था, जिसने नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया था। ये ऐबक का सहायक सेनानायक बख्तियार खिलजी था और ऐबक की मृत्यु 1210 में चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर हो गई थी और इसे लाहौर में दफनाया गया था। आइए मंगोलों के बारे में जानते हैं। मंगोल चीन के उत्तर में गोबी के रेगिस्तान के निवासी थे। वो एक घूमने फिरने वाली अर्धसभ्य जाति थी और उनका मुख्य पेशा घोड़ों और अन्य पशुओं का पालन करना था। वे बहुत गंदे रहते थे और सभी प्रकार का मांस खाते थे। उनमें स्त्री विषयक नैतिकता का सर्वथा अभाव था, यद्यपि माँ का सम्मान करते थे। वे विभिन्न कबीलों में बटे थे। उन्हीं कबीलों में से एक ग्यारह सौ तिरसठ में तेमुचिन उर्फ चंगेज खां का जन्म हुआ, जिसे महान यानी चंगेज द ग्रेट और श्रापित यानी द एकर्स्ड दोनों पुकारा गया और इसका पिता येसुगाई बहादुर था। दोस्तों, ऐबक के उत्तराधिकारी की बात करें तो कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी आराम शाह हुआ, जिसने आठ महीनों तक शासन किया। आराम शाह की हत्या करके इल्तुतमिश 1211 में दिल्ली की गद्दी पर बैठा। इल्तुतमिश तुर्किस्तान का इल्बरी तुर्क था, जो ऐबक का गुलाम और दामाद था। ऐबक की मृत्यु के समय वह बदायूं का गवर्नर था। दोस्तों, इल्तुतमिश लाहौर से राजधानी को स्थानांतरित करके दिल्ली लाया। इसने हौज ए सुल्तानी का निर्माण दिल्ली ए कोहना के निकट करवाया और इल्तुतमिश पहला शासक था जिसने बारह सौ उनतीस में बगदाद के खलीफा से सुल्तान पद की वैधानिक स्वीकृति प्राप्त की थी। दोस्तों, आप जान लीजिए इल्तुतमिश की मृत्यु अप्रैल 1236 में हुई थी और चंगेज खां से बचने के लिए ख्वारिज्म के सम्राट जलालुद्दीन को इल्तुतमिश ने अपने यहाँ शरण नहीं दी थी। अब आइए देख लेते हैं इल्तुतमिश के कुछ महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में। देखिए, कुतुब मीनार के निर्माण को पूर्ण कराने का जो कार्य था इल्तुतमिश ने करवाया और इल्तुतमिश ने सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के जारी किए। इसमें चांदी का टंका और तांबा का जीतल था। इल्तुतमिश ने इक्ता प्रणाली का प्रारंभ किया और 40 गुलाम सरदारों का संगठन बनाया जो तुर्कान ए चिहलगानी के नाम से जाना गया और इल्तुतमिश ने सबसे पहले दिल्ली के अमीरों का दमन किया था। दोस्तों देखिए, इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद कौन शासक बना? तो इल्तुतमिश के बाद उसका पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज गद्दी पर बैठा। वह एक अयोग्य शासक था। इसके अल्पकालीन शासक पर उसकी मां शाह तुर्कान छाई रही। शाह तुर्कान के अवांछित प्रभाव से परेशान होकर तुर्की अमीरों ने रुकनुद्दीन को हटाकर रजिया को सिंहासन पर आसीन किया। तो इस तरह से रजिया बेगम प्रथम मुस्लिम महिला थी जिसने शासन की बागडोर संभाली थी। दोस्तों, रजिया भारत की प्रथम महिला शासिका हैं और रजिया ने पर्दा प्रथा का त्याग कर पुरुषों की तरह चोगा यानी काबा और कुलाह यानी टोपी पहनकर राज दरबार में खुले मुंह से जाने लगी। रजिया ने मलिक जमालुद्दीन याकूत को अमीर ए आखूर यानी घोड़े का सरदार नियुक्त किया और गैर तुर्कों को सामंत बनाने के रजिया के प्रयासों से तुर्की अमीर विरुद्ध हो गए और उसे बंदी बनाकर दिल्ली की गद्दी पर मुइजुद्दीन बहराम शाह को बैठा दिया गया। रजिया की शादी अल्तुनिया के साथ हुई थी और इससे शादी करने के बाद रजिया ने पुनः गद्दी प्राप्त करने का प्रयास किया, लेकिन वह असफल रही। रजिया की हत्या 13 अक्टूबर 1240 को डाकुओं के द्वारा कैथल के पास कर दी गई थी।
बहराम शाह को बंदी बनाकर उसकी हत्या मई 1242 में कर दी गई। उसके बाद दिल्ली का सुल्तान अलाउद्दीन मसूद शाह बना था। बलबन ने षड्यंत्र के द्वारा 1246 में अलाउद्दीन मसूद शाह को सुल्तान के पद से हटाकर नसीरुद्दीन महमूद को सुल्तान बना दिया और नसीरुद्दीन महमूद ऐसा सुल्तान था जो टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाह करता था। बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह नसीरुद्दीन महमूद के साथ किया था। बलबन का वास्तविक नाम बहाउद्दीन था, वह इल्तुतमिश का गुलाम था। तुर्कान चिहलगानी का विनाश बलबन ने किया था और दोस्तों बलबन ने बारह में गियासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली की गद्दी पर जो है बैठा और वह मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली की रक्षा करने में सफल रहा और सीरी नामक नया नगर बलबन ने बसाया था। राज दरबार में सिजदा और पैबोस प्रथा की शुरुआत बलबन ने की थी और बलबन ने दोस्तों फारसी रीति रिवाज पर आधारित नौरोज यानी फारसी साल का पहला दिन इस उत्सव को प्रारंभ करवाया था। अपने विरोधियों के प्रति बलबन ने कठोर लौह और रक्त की नीति का पालन किया था। नसीरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलूग खां की उपाधि दी थी। दोस्तों, बलबन आखेट अभियान के बहाने अपनी सेना को लंबी दूरी तक कवायद कराकर दुरुस्त रखता था और बलबन के दरबार में फारसी के प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो और अमीर हसन रहते थे। और देखिए, गुलाम वंश का अंतिम शासक शमसुद्दीन कैमुर्स था, याद रखिएगा। इसके बाद आता है खिलजी वंश का शासन। खिलजी वंश का शासन 1290 से 1320 तक रहा और आप जान लीजिए कि गुलाम वंश के शासन को समाप्त कर 13 जून 1290 को जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना की। इसने किलोखरी को अपनी राजधानी बनाया और जलालुद्दीन की हत्या बारह में उसके भतीजा और दामाद अलाउद्दीन खिलजी ने कड़ा मानिकपुर प्रयाग में कर दिया था। 12 अक्टूबर बारह में अलाउद्दीन दिल्ली का सुल्तान बना और अलाउद्दीन के बचपन का नाम अली और गुरसास्प था। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नकद वेतन देने और अस्थायी सेना रखने की नींव रखी और दिल्ली के शासकों में अलाउद्दीन खिलजी के पास सबसे बड़ी अस्थायी सेना थी। दोस्तों, घोड़ा दागने और सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी के समय में हुई और अलाउद्दीन ने भू राजस्व की दर को बढ़ाकर उपज का एक बटे दो भाग कर दिया था। इसने खम्स यानी लूट का धन में सुल्तान का हिस्सा एक बटे चार के स्थान पर तीन बटे चार भाग कर दिया था। इसने व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए कम तौल या घटतौली करने वाले व्यक्ति के शरीर से मांस काट लेने का आदेश दिया और इसने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया था। और दक्षिण भारत की विजय के लिए अलाउद्दीन ने मलिक काफूर को भेजा था।
और देखिए, जमैयत खाना मस्जिद, अलाई दरवाज़ा, सीरी का किला और हजार खंभा महल का निर्माण अलाउद्दीन ने करवाया था। बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य दोस्तों, आप जान लीजिए कि अलाई दरवाज़ा को इस्लामी वास्तुकला का रत्न कहता है, रत्न कहा जाता है। इसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था। दोस्तों, दैवी अधिकार के सिद्धांत को अलाउद्दीन ने चलाया था और उसने सिकंदर ए सानी की उपाधि से स्वयं को विभूषित किया था और अलाउद्दीन ने मलिक याकूब को दीवाने रियासत नियुक्त किया था। अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त परवाना नवीस नामक अधिकारी वस्तुओं की परमिट जारी करता था और शहना ए मंडी, दोस्तों आप जान लीजिए शहना ए मंडी खाद्यान्नों को बिक्री के लिए लाया जाता था और सराय ए अदल वस्त्र, शक्कर, जड़ी बूटी, मेवा, दीपक का तेल और अन्य निर्मित वस्तुएं बिकने के लिए सराय ए अदल यानी बाजार में आती थीं। अमीर खुसरो के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, अमीर खुसरो का मूल नाम मोहम्मद हसन था। उसका जन्म पटियाली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बदायूं के पास जो है बारह सौ बावन में हुआ था। पटियाली दोस्तों ये कासगंज में स्थित है। खुसरो प्रसिद्ध सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। वह बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक दिल्ली के सुल्तानों के दरबार में रहे। इन्हें तूतिए हिंद या भारत का तोता के नाम से भी जाना जाता है। सितार और तबले के आविष्कार का श्रेय अमीर खुसरो को दिया जाता है। इन्होंने ही भारतीय संगीत में कव्वाली गायन को प्रचलित किया। साथ ही इन्हें कई प्रकार के आधुनिक रागों जैसे तिलक, साजगिरी, सारपादा आदि को प्रचलित करने का श्रेय प्राप्त है। और आप जान लीजिए, अमीर खुसरो को हिंदी खड़ी बोली का जनक भी कहा जाता है। आप जानते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण प्रणाली स्थापित की थी। बाजार नियंत्रण करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनाए जाने वाले कुछ नए पद थे। दीवान रियासत, यह व्यापारियों पर नियंत्रण रखता था और बाजार नियंत्रण की पूरी व्यवस्था का संचालन करता था। शहनाए मंडी प्रत्येक बाजार में बाजार का अधीक्षक होता था। बरीद जो था ये बाजार के अंदर घूमकर बाजार का निरीक्षण करता था और मुनहियान और गुप्तचर ये गुप्त सूचना प्राप्त करते थे। दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी की आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी जियाउद्दीन बर्नी की कृति तारीख फिरोज शाही से मिलती है। और देखिए, खजाइन उल फतूह अमीर खुसरो, रिहला इब्न बतूता और फुतूह सलातीन इसामी की कृति है। तो खजाइन उल फुतूह ये अमीर खुसरो की, रिहला इब्न बतूता की और फुतूह सलातीन जो है ये इसामी की कृति है।
दोस्तों, मूल्य नियंत्रण को सफल बनाने में मुहतसिब यानी सेंसर और नाजिर यानी नाप तौल अधिकारी की महत्वपूर्ण भूमिका थी। राजस्व सुधारों के अंतर्गत अलाउद्दीन ने सबसे पहले मिल्क, इनाम और वक्फ के अंतर्गत दी गई भूमि को वापस लेकर उसे खालसा भूमि में बदल दिया था। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लगाए जाने वाले दो नवीन कर थे, एक तो चराई कर और दूसरा गढ़ी कर। तो चराई कर दुधारू पशुओं पर लगाया जाता था और गढ़ी कर घरों और झोपड़ी पर लगाया जाता था, जिसको घरी भी कहा जाता था। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में बारह सौ सत्तानवे से तेरह सौ छह ईस्वी तक मंगोलों के छह आक्रमण हुए। प्रथम आक्रमण बारह सौ सत्तानवे में कादर खां के नेतृत्व में, दूसरा आक्रमण बारह सौ अंठानवे में सल्दी के नेतृत्व में, तीसरा बारह सौ निन्यानवे में कुतलुग ख्वाजा के नेतृत्व में, चौथा आक्रमण तेरह सौ तीन में तारगी के नेतृत्व में, पांचवा आक्रमण तेरह सौ पाँच में अली बेग और तरताक के नेतृत्व में और छठा आक्रमण तेरह सौ छह में कबक और इकला इकबाल मंद के नेतृत्व में हुआ था। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु पाँच जनवरी तेरह सौ सोलह को हो गई थी और कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी तेरह सौ सोलह को दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। इसे नग्न स्त्री पुरुष की संगत पसंद थी। मुबारक खिलजी कभी-कभी राज दरबार में स्त्रियों का वस्त्र पहनकर आ जाता था। बर्नी के अनुसार मुबारक कभी-कभी नग्न होकर दरबारियों के बीच दौड़ा करता था। मुबारक खां ने खलीफा की उपाधि धारण की थी और मुबारक के वजीर खुसरो खां ने 15 अप्रैल 1320 को इसकी हत्या कर दी और स्वयं दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। खुसरो खां ने पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की थी। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो lucent GK सामान्य ज्ञान श्रृंखला के अंतर्गत मध्यकालीन भारत के इतिहास में हमने इस पहले वीडियो में अरबों का सिंध पर आक्रमण, मोहम्मद महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी तथा सल्तनत काल में गुलाम वंश और खिलजी वंश से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को कवर किया। ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।